हम बात कर रहे हैं जागरूक होकर एक सपना बुनने की, जो साकार होगा और काम करेगा। अगर आप इसे अपने मन में रच लें तो आपका मन चमत्कारी हो जाता है। ये तंत्र है। ऐसी स्थितियाँ हुई हैं जहाँ तांत्रिकों ने एक बीज बोया और वहीं के वहीं उसे एक पेड़ बना दिया और एक दो घंटे के अंदर वो फल देने लगा। इंसानी जीवन के दो आयाम होते हैं। पहला है कि इंसान को बस होना आना चाहिए, और बेशक दूसरा इंसानी काम है, इंसान कुछ करना चाहता है। अगर आप दुनिया में कुछ करना चाहते हैं तो आपका सपना जितना बड़ा और जीता जागता होगा उतना बढ़िया होगा। अगर आपका सपना कमजोर है और हर रोज ये बदलता रहता है, तब वो साकार नहीं होने वाला। इसलिए जब आप कुछ करना चाहते हैं तब आपको एक सपना चाहिए। आपने वो प्रसिद्ध भाषण सुना होगा, हाँ मेरा एक सपना है, और इससे जबरदस्त चीजें हुई। इसने पूरे देश को बदल दिया। इसने एक संस्कृति को पूरी तरह से सिर्फ इसलिए बदल दिया क्योंकि ये किसी का सपना था। तो जब दुनिया में कुछ करने की बात आती है तब आपको एक सपने की जरूरत होती है, वरना कैसे होगा। लेकिन ये जरूरी नहीं है कि सभी सपने देखें। अगर सभी के खुद के अपने अपने सपने हैं तो वे कल्पनाएँ बन जाएँगी और बात कहीं और ही चली जाएगी। जो व्यक्ति सचेतन है उसे एक सपना जरूर बुनना चाहिए। आप चाहते हैं मैं अपना सपना पूरा करूँ या आप जाग चुके हैं? सपने के साथ ऐसा ही होता है ना, जब आप सो रहे होते हैं तब कोई आता है, सपना खत्म। अभी हम वैसे सपनों की बात नहीं कर रहे हैं। उन सपनों में आपके अंदर कई अधूरी चीजें बस फिर से बढ़ चढ़कर सामने आती रहती हैं। लोग रात में जो सपने देखते हैं वो ज्यादातर बस अधूरी रह गई वास्तविकताएँ होती हैं, जो कई तरह से अजीब रूपों में प्रकट होती रहती हैं। ज्यादातर सपने बस बेहिसाब विचार होते हैं जो बस चलते रहते हैं। सपने चार अलग-अलग प्रकार के होते हैं, लेकिन सपनों का एक बड़ा हिस्सा केवल अधूरी इच्छाएँ हैं। हम उस तरह के सपनों की बात नहीं कर रहे हैं। हम बात कर रहे हैं जागरूक होकर एक सपना बुनने की जो साकार होगा और काम करेगा। देवी असल में एक सपना ही है, मैंने उन्हें रचा है, लेकिन वो असली हैं और काम करती हैं।
दुनिया में एक संस्कृति है जिन्होंने इसे ठीक से समझा है। भारत में इसे कहने का तरीका काफ़ी जटिल है, लोग समझ नहीं पाते हैं। लेकिन ऑस्ट्रेलिया के मुख्य निवासियों ने इसे सरलता से कहा है। ऑस्ट्रेलिया के। वो वो दुनिया और दुनिया के बनाए जाने को सपने का समय कहते हैं। दुनिया भगवान का सपना है। दुनिया सच नहीं है। अभी भी भगवान बैठकर सपना देख रहे हैं। ये सब अभी जो यहाँ आप यहाँ बैठे हैं, ये उनका सपना है, ये सच नहीं है। ये सृष्टि का एक सटीक वर्णन है। बहुत ही सरल, पर सटीक। हम यहाँ इसी को माया कहते हैं। मॉडर्न फिजिक्स आपको यही बताना चाहती है कि सारा ब्रह्मांड सापेक्ष है। यह आपके सपने के सापेक्ष में है। आपका मतलब आपका व्यक्तित्व नहीं, बल्कि एक जीव के रूप में यह सच है। तो अगर कोई जीव एक एक रूप बनाता है, सपना अपने आप में एक रूप ही है। अगर वो एक रूप बनाता है तो वो साकार होगा। बेशक इसे थोड़ी सी मदद की ज़रूरत पड़ेगी, लेकिन अगर एक बार इसे मदद मिल जाए तो यह हमेशा साकार होगा। तंत्र का पूरा आयाम बस यही है। पश्चिम में तंत्र शब्द का मतलब है, कुछ मूर्खों ने ऐसी किताबें लिखी हैं जिसमें तंत्र को बेलगाम कामुकता बताया गया है, ओके?
No, Tantra means technology. The technology of creating. Tantra needs a very vivid imagination.
नहीं, तंत्र यानी तकनीक, कुछ रचने की तकनीक। तंत्र के लिए एक बहुत ही जीती जागती कल्पना चाहिए। ये ऐसा है, आप इसे आजमा सकते हैं, आप इस पर कुछ समय लगा सकते हैं। आप आप कुछ तोड़िएगा मत, आप बस एक पेड़ या एक घास के तिनके के पास जाकर बैठ जाइए। बस इस घास के तिनके को स्पष्ट रूप से याद करके इसे सौ प्रतिशत अपने दिमाग में बनाइए। इसमें बहुत मेहनत लगती है, मेरा विश्वास कीजिए। मेरा पूरा बचपन मैं बस बैठकर छोटी छोटी चीज़ों की यादें अपने मन में बनाया करता था। और बस एक चीज़ के साथ अगर आप ऐसा कर लें, मैं बता रहा हूँ, अगर आप इस छोटी उंगली की यादें अपने मन में गढ़ लें तो आपका मन चमत्कारी हो जाता है। जब मैं यादें कहता हूँ तो इस छोटी उंगली में कितनी सारी विशेषताएँ हैं। अगर आप इसके एक एक माइक्रो मिलीमीटर पर जाकर उसके छोटे से छोटे हिस्से पर ध्यान देकर इसकी याद अपने मन में बसा लें तो आपका मन एक विस्फोटक संभावना बन जाएगा। अभी अगर आप चाहें तो आप एक घास से एक छोटी उंगली पैदा कर सकते हैं। यही तंत्र है। ऐसी स्थितियाँ हुई हैं जहाँ तांत्रिकों ने एक बीज बोया, एक आम का बीज बोया और वहीं के वहीं उसे बड़ा कर दिया और कुछ ही घंटों में वो फल भी देने लगा। क्योंकि ये एक सपना है। पेड़ वैसे भी एक सपना है, आपका शरीर वैसे भी एक सपना है, पूरा ब्रह्मांड वैसे भी एक सपना है। एक स्तर पर ये एक सपना है, ये एक रिलेटिव चीज है। तो हमने इसी को माया कहा है। माया का मतलब ये नहीं है कि इसका अस्तित्व नहीं है। सपने का मतलब ये नहीं है कि इसका अस्तित्व नहीं है। ये वैसा नहीं है जैसा आप सोचते हैं कि ये है। जैसे आप अपनी पाँच इंद्रियों से अनुभव करते हैं, ये बस वैसा नहीं है। इसकी प्रकृति अलग है। तो जब मैं अलग अलग चीजों की बात करता हूँ, शायद मैं उन्हें अलग अलग चीजें कहूँ, पर वो अलग अलग हैं नहीं,
Because you're looking at it with a discriminatory intellect, they're looking different for you.
क्योंकि आप इसको भेद करने वाली बुद्धि से देख रहे हैं, इसलिए वो आपको अलग लग रही हैं। अभी आप यहाँ जमीन पर बैठे हैं और ऐसा सोच सकते हैं कि मैं यहाँ बैठा हूँ, पर धरती को ऐसा लगता है कि आप बस उसका एक हिस्सा हैं। और एक दिन कौन सही साबित होगा? अभी आप कह सकते हैं नहीं ये सच नहीं है, मैं उठ सकता हूँ, मैं चल सकता हूँ, मैं दौड़ सकता हूँ, मैं कूद सकता हूँ। पर एक दिन जब धरती आपको खींच लेगी तो वह आप पर हंसेगी। तो सबसे अच्छा होगा कि आज रात आप बैठकर इन तीनों चीजों पर गौर करें। दिन के अंत में आप अपने बिस्तर पर बैठिए और पीछे मुड़कर देखिए कि सुबह उठने से लेकर पूरा दिन आपने किस तरह से बिताया। आप देखेंगे कि नब्बे प्रतिशत समय आप काफी मूर्ख थे। मैं प्रतिशत को लेकर उदार हूँ, मेरा यकीन कीजिए। अगर आपको बस थोड़ा सा काम या थोड़ी सी जिम्मेदारी दे दी जाए, अचानक आप कितने महत्वपूर्ण बन जाते हैं। अचानक आप ब्रह्मांड से भी बड़े बन जाते हैं। कितनी ही बार आप ब्रह्मांड के आकार से भी बड़े बन बैठे हैं। अगर आप इस पर गौर करें तो आप पाएँगे कि ज्यादातर समय आप बस सूझे हुए हैं। कितनी ही बार आप अमर बन गए थे, यानी आप अपनी मौत को लेकर जागरूक नहीं थे। और कितनी ही बार आप अपने आसपास के लोगों और चीजों को बिना किसी जुड़ाव के देखते हुए घूमते रहे हैं। बस इन तीन चीजों पर ध्यान दीजिए, आप देखेंगे कि आपको रात भर हँसते रहना पड़ेगा।
रोना मत शुरू कर दीजिएगा। बस अपनी मूर्खता पर हंसना सीख लीजिए। आप देखेंगे कि आपका सारा कचरा बहुत तेज़ी से खाद में बदल जाएगा और खाद विकास के लिए अच्छी होती है, आपको पता है। हाँ? हर दिन आप अगर ऐसा करेंगे तो आप बुद्धिमान हो जाएँगे, मेरा यकीन कीजिए। बहुत बुद्धिमान। और मुझे बुद्धिमान लोगों की ज़रूरत है। मैं उन्हें ढूंढ रहा हूँ। यहाँ करने के लिए बहुत सारी चीज़ें हैं।
आज भी बहुत बातें की जाती हैं कि कैसे मूल अमेरिकी निवासी शामन चील बन जाते हैं। यहाँ तंत्र वैज्ञानिकों ने अलग तरह के तरीके विकसित किए। वो दूसरे रूप उठाते हैं और उनसे एक विशेष तरीके से काम करवाते हैं। तंत्र विज्ञान के कई आयाम हैं। अथर्ववेद पूरा इसी के बारे में है।
मूल अमेरिकी सभ्यताओं में ये विश्वास है कि इंसान के जीवन में जानवरों की आत्माओं की एक भूमिका होती है। आपके अनुसार जानवरों की ऊर्जा और इंसानों की ऊर्जा के बीच क्या संबंध है?
देखिए, कुछ तंत्र विज्ञानों में कुछ चीज़ें हैं जो की जा सकती हैं, लेकिन उन चीज़ों को बिल्कुल अनावश्यक माना जाता है आध्यात्मिक क्षेत्र में। योगिक क्षेत्र में इन्हें बिल्कुल अनावश्यक और एक पीछे की ओर कदम माना जाता है। इन्हें तंत्र के रूप में किया जाता है। हाल ही में जब हम नेपाल में पैदल यात्रा कर रहे थे तो हम एक ऐसी घाटी में पहुँचे जहाँ कुछ नेपाली कबीले इस तरह का तंत्र कर रहे थे, जानवरों के साथ। ये बहुत शक्तिशाली प्रक्रियाएँ हैं, लेकिन ये चीज़ें महत्वपूर्ण और उपयोगी तब थी जब आधुनिक तकनीकें नहीं आई थी, क्योंकि आप कुछ चीज़ें कर सकते थे। एक पूरी शामन परंपरा है
Somebody uh, becoming an eagle and flying and seeing somewhere what was happening and coming back and telling his people.
जिसमें वो आज भी बहुत बातें की जाती हैं कि कैसे मूल अमेरिकी निवासी शामन चील बन जाते हैं, मक्खी बन जाते हैं, भेड़िया बन जाते हैं, खुद को किसी अन्य रूप में बदल देते हैं और कहीं पहुँच जाते हैं। तो ये सिर्फ कहानियाँ नहीं हैं, ये बिल्कुल संभव है कि कोई खुद को इन रूपों में बदल सकता है अगर वो चाहे तो। तो लोगों का मनचाहे रूप लेना अपनी सुविधा के हिसाब से, ये कोई नई चीज़ नहीं है या ये कोई अनसुनी चीज़ नहीं है। ये विश्व के लगभग हर हिस्से में मौजूद है। विशेष रूप से इसका काफ़ी प्रचार किया जा रहा है उत्तरी अमरीकियों और दक्षिणी अमरीकियों से जोड़कर। इन दिनों शामनों की बातें होती हैं कि वो चील या भेड़िए बन जाते हैं। ये दो रूप उनके लिए बहुत आम हैं। ये कोई अनसुनी बात नहीं है यहाँ पर, लेकिन इसे निचला समझा जाता है इस संस्कृति में। वहाँ उसे ऊँचा समझा जा रहा है क्योंकि ये अध्यात्म नहीं है, ये तंत्र है।
That was not unheard of here, but it was looked down upon in this culture. There it is being looked up to because this is not spirituality, this is occult.
यहाँ हमारे तंत्र वैज्ञानिक, मैं उन्हें वैज्ञानिक कहता हूँ क्योंकि वो उस तरह के हैं। वे खुद को पक्षी या जानवर में बदलने की चिंता नहीं करते क्योंकि खतरा है। क्योंकि जब आप कोई अन्य रूप लेते हैं तो इस शरीर को सुरक्षित रखना होगा और इसका हमेशा गलत इस्तेमाल होगा। तो ऐसी घटनाएँ हुई हैं कि किसी ने अपना शरीर छोड़ा यहाँ कुछ सुरक्षा के बीच और मान लीजिए चील बनकर कुछ देर उड़ा, पर जब चील वापस आई तो शरीर गायब था। अब चील क्या करे? एक चील यहाँ बैठकर बोले, मैं एक yogi हूँ। बहुत बुरी हालत है, है ना? क्योंकि आप उड़ नहीं सकते तो आपको लगता है चील बनना बड़ी चीज़ है। चील बनना बड़ी चीज़ नहीं है। वो ऊपर तो उड़ती है लेकिन हमेशा नीचे देखती रहती है। यहाँ बैठकर ऊपर देखना अच्छा है बजाय इसके कि ऊपर जाकर नीचे देखा जाए। सच में। तो यहाँ तंत्र वैज्ञानिकों ने अलग तरह के तरीके विकसित किए, यानी वो खुद अलग रूप नहीं लेते, वो दूसरे रूप उठाते हैं और उनसे एक विशेष तरीके से काम करवाते हैं। वो किसी जानवर को लेते हैं, आमतौर पर एक जानवर जिसका काफ़ी इस्तेमाल होता है वो है मुर्गी। आपको लगता है ये बेकार है। उस मुर्गी को युवा और ऊर्जावान होना चाहिए, पकी हुई ना हो।
तो मुर्गी के जीवन को ख़त्म कर दीजिए और उस जीवन रूप को अपने लिए कुछ चीज़ें करने के लिए इस्तेमाल कीजिए। ना कि आप खुद मुर्गी के शरीर में जाएँ, आप मुर्गी से काम करवाएँ। ये एक रिमोट कंट्रोल मुर्गी है। रिमोट कंट्रोल मुर्गी इससे बेहतर है कि आप खुद मुर्गी बन जाएँ, क्योंकि आपके मुर्गी बनने से खतरा है। आप अपना शरीर छोड़कर गए, आप मुर्गी बनकर कहीं गए और कुछ करने की कोशिश की और आप किसी की तंदूरी मुर्गी बन गए। तो उन्होंने ज़्यादा जटिल तरीके विकसित किए वही चीज़ें करने के। तो हाँ, तंत्र विज्ञान के कई आयाम हैं। एक वेद इसी के प्रति समर्पित है। अथर्ववेद पूरा इसी के बारे में है। अगर आप कुछ चीज़ों का अभ्यास करना चाहते हैं तो हम कर सकते हैं, लेकिन हम यहाँ ऐसी चीज़ों की अनुमति नहीं देते, क्योंकि फ़ायदा क्या है? बस यही होगा कि आप ज़्यादा भयंकर अज्ञान में चले जाएँगे। अगर आप दो शरीर बदल सकें, ये और वो, तो आप और ज़्यादा उलझ जाएँगे जीवन की प्रक्रिया में, उसकी तुलना में जितने आप अभी उलझे हैं। इसकी ज़बरदस्त शक्ति आपको कई तरीकों से बर्बाद कर देती है। तंत्र एक बहुत ही उपयोगी प्रक्रिया थी जब आधुनिक तकनीक नहीं थी। वो इसका इस्तेमाल करते थे कुछ विशेष तरीकों से भौतिक दुनिया तक पहुँचने के लिए, लेकिन ऐसा करने में इतना संघर्ष है। पर आज तंत्र उतना महत्वपूर्ण नहीं है, क्योंकि लगभग हर चीज जो तंत्र कर सकता है उससे भी कहीं ज्यादा आधुनिक तकनीक कर रही है। आपको बस एक ड्रोन भेजना है, या टीवी देखें, या आपकी फोन स्क्रीन आपको वो सब बताएगी जो आप जानना चाहते हैं। तो आप जानना चाहते हैं कि बादल कहाँ हैं, तो पहले आपको कुछ करना पड़ता था। अब ये ज़रूरी नहीं है, बस मौसम का चैनल देखिए। मैं कह रहा हूँ ये कोशिश अनावश्यक है। तो बेहतर है कि आप अपनी जानवर प्रकृति से परे विकसित होने पर ध्यान दें, बजाय इसके कि एक रिश्ता बना ले जानवर प्रकृति से। अपने भीतर के जानवर को कैसे दूर करें, ये मेरा काम है। ये नहीं कि आपको जानवरों से कैसे जोड़ें।